Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश स्टेट का Result आ गया है, Cutoff काफी ज्यादा हाई रही है। आज इस वीडियो में हम UP स्टेट के Result के बारे में बात करेंगे। मैं आपको कैटेगरी वाइज Cutoff बताऊंगा, private कॉलेज की Cutoff के बारे में भी बात करेंगे, साथ साथ हम इसकी रिपोर्टिंग के बारे में भी बात करेंगे और हिमाचल प्रदेश व उत्तराखंड की कैटेगरी वाइज Cutoff के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश स्टेट के Result के बारे में। तो उत्तर प्रदेश की जो वेबसाइट है, जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक इसमें ये इसकी वेबसाइट प्रॉपर काम नहीं कर रही है। जो इसमें seat अलॉटमेंट जिससे हम Result देखते हैं, हर एक इंस्टीट्यूट वाइज Result देखते हैं, वो अभी काम नहीं कर रहा है। ये कल दोपहर बाद में थोड़ी देर के लिए ऑन हुआ था, उसमें हमने जौनपुर medical college की Cutoff निकाली थी। हालांकि government की कंडीशन में जौनपुर medical college की Cutoff ही लास्ट रहती है। हालांकि S C S T category में गाजीपुर की Cutoff भी लास्ट रहती है, फिर भी हम आपको जौनपुर medical college की Cutoff बता देते हैं, उससे आपको एक Idea लग जाएगा। तो इसकी आप Cutoff देखने के लिए seat इन्फो में जो यहाँ पर आपको seat इन्फो का ऑप्शन दिया गया है, उस seat इन्फो में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें seat अलॉटेड का ऑप्शन मिलेगा। seat अलॉटेड और वैकेंट seat का ऑप्शन मिलेगा। इसके ड्रॉप डाउन पर आप क्लिक करेंगे तो उसमें इंस्टीट्यूट वाइज अलॉटमेंट है, उसमें आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपना इंडिविजुअल Result यहां से चेक कर सकते हैं। Result पर क्लिक करेंगे, Result पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे आपके रोल नंबर पूछे जाएंगे और रोल नंबर देने के बाद, एप्लीकेशन नंबर देने के बाद कैप्चा फिल करेंगे तो उसके बाद आपका सबमिट करने पर Result शो हो जाएगा। अगर आपको seat अलॉट हुई है तो अलॉटेड seat का विवरण होगा उसमें, अगर seat अलॉट नहीं हुई है तो ये लिखा हुआ मिलेगा कि आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई seat आपको अलॉट नहीं हुई है। तो इस प्रकार से आप इसका Result चेक कर सकते हैं। अब हम बात करें आगे कि इसकी क्या रही है कैटेगरी वाइज Cutoff. तो कैटेगरी वाइज Cutoff के बारे में हम सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं यूआर कैटेगरी की Cutoff. तो यूआर कैटेगरी की Cutoff जो जौनपुर medical college की बता रहा हूं मैं, तकरीबन यही लास्ट रहता है। 20,608 रैंक पर जिसके 615 मार्क्स थे उसको जौनपुर मिला है। ईडब्ल्यूएस में 22,483 रैंक जिसके 611 मार्क्स थे और 611 मार्क्स वाले ओबीसी कैंडिडेट जिसकी रैंक 22,745 थी उसको भी जौनपुर मिला है। एससी कैटेगरी 1,52,091 रैंक जिसके 459 मार्क्स थे और एसटी कैटेगरी 5,15,320 रैंक जिसके 263 मार्क्स थे, उसको जौनपुर मिला है। हो सकता है S C S T category में गाजीपुर भी लास्ट मिले, तो ये आप अपना एक बार रिजल्ट चेक कर लें। private medical college की कंडीशन में जो सबसे नया medical college है इस बार एस के एस मथुरा, वो मिला है 236 मार्क्स पर, यानी कि cut off private medical college की इस बार काफी ज्यादा हाई रही है। पहले ये पिछले साल क्वालिफाइंग मार्क्स पर कैंडिडेट को कॉलेज मिल गए थे, नारायणा मिला था 94 मार्क्स में पिछले साल जो क्वालिफाइंग मार्क्स था, और इस बार जो क्वालिफाइंग मार्क्स है 107 है, लेकिन कट ऑफ 236 रही है इस बार private कॉलेजेस की, और उसमें नया medical college इस बार मिला है। हम सब जानते हैं second राउंड में UP स्टेट की कट ऑफ government की कंडीशन में भी ज्यादा रहती है और private medical college की कंडीशन में भी ज्यादा रहती है। यहाँ की जो fees है वो 21-22 सेशन की यानी 2021 में जो fees थी वही fees रखी गई है। दो साल से fees में कोई इंक्रीमेंट नहीं है UP स्टेट में। अब बात करते हैं हम रिपोर्टिंग प्रोसेस की, तो रिपोर्टिंग प्रोसेस के लिए जिन कैंडिडेट्स को government college अलॉट हुई है वो अपना जो admission फॉर्मेलिटीज है वो सारी अपने अलॉटेड government medical college में ही करेंगे। और जिन कैंडिडेट्स को private medical college अलॉट हुई है तो admission अभी आप अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करेंगे तो उसमें नोडल सेंटर का नाम लिखा गया है, उस नोडल सेंटर पर आप admission की सारी कार्रवाई पूरी करेंगे, रिपोर्टिंग की पूरी कार्रवाई आप नोडल सेंटर पर करेंगे। नोडल सेंटर इसमें वो होगा जो आपके इस अलॉटमेंट लेटर पर इंडिकेट होगा, जो आपने पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम में दिया था वो नोडल ऑफिसर नहीं हो सकता, नोडल सेंटर नहीं हो सकता, ये कोई जरूरी नहीं है। जो आपके अलॉटमेंट लेटर में नोडल सेंटर लिखा है उस पर आपको ये सारी कार्रवाई करनी है, admission वहां ही लेना है private की कंडीशन में। अभी डॉक्यूमेंट्स की जो रिक्वायरमेंट है वो है एक तो अलॉटमेंट लेटर, जो UP का अलॉटमेंट लेटर निकलेगा वो उसकी जरूरत है। दूसरा नीट का स्कोर कार्ड और एडमिट कार्ड, इसके बाद में आपकी टेंथ की मार्कशीट डेट ऑफ बर्थ के लिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट, और अगर UP से हैं कैंडिडेट्स तो उनके लिए जो उनकी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस का वो, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, तो ये इनकी जरूरत है यहाँ पर। अब जो कैंडिडेट्स admission ले रहे हैं, जैसे कि जिसको परमानेंट ही admission लेना है, उनका admission फाइनल हो चुका है, वो आगे second राउंड में अपग्रेड नहीं लेना चाहते हैं, तो ऐसे कैंडिडेट तो अपना हॉस्टल सिक्योरिटी fees ये डिपॉजिट कर सकते हैं कॉलेज में। लेकिन जिन्होंने second राउंड में रीसफल करना है यानी second राउंड में अपग्रेड करना है तो वो सिर्फ ट्यूशन fees की डीडी डिपॉजिट करेंगे कॉलेजेस में।
और वो जो ट्यूशन fees की डीडी है वो director general medical education and training UP, इसके नाम आपको बनानी है। स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी है। पेबल एट लखनऊ आपने डीडी पर लिखवाना है उसमें, तो इस नाम से डीडी बनानी है और ये सिर्फ ट्यूशन fees की डीडी ही बनवानी है, जिनको अपग्रेड नहीं करना है। जिनको सॉरी जिनको अपग्रेड करना है वो ट्यूशन fees की डीडी ही बनानी है, जिनको अपग्रेड नहीं करना है वो अपना हॉस्टल वगैरह सारी कार्रवाई करके admission ले सकते हैं इसमें। अब इसमें जो सर्टिफिकेट होना चाहिए, इसमें private medical college के लिए, डेंटल के लिए ये जो सर्टिफिकेट होना चाहिए ये 1 अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए, वो जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कंडीशन में। इसके बाद में जो UP के लिए रिपोर्टिंग टाइम है वो 5 अगस्त से लेके 8 अगस्त तक के लिए टाइम है, यानी कि आप 8 अगस्त तक अपना जो admission का फॉर्मेलिटीज है वो पूरा कर सकते हैं। तो ये है रिपोर्टिंग प्रोसेस UP का। उसके बाद में इसमें admission के टाइम में आपको कोई कंसेंट नहीं देना है अपग्रेडेशन के लिए, आप डायरेक्ट second राउंड में चॉइस फिल कर सकते हैं, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं हम उत्तराखंड स्टेट के कैटेगरी वाइज Cutoff की। तो ओपन कैटेगरी की 590 Cutoff रही है, जीएमसी अल्मोड़ा मिला है। ओपन जो ये है वुमेन कैंडिडेट हैं उनको 589 मार्क्स पर अल्मोड़ा मिला है, ईडब्ल्यूएस 568 पर अल्मोड़ा मिला है और ओबीसी कैंडिडेट 572 मार्क्स पर अल्मोड़ा मिला है। एससी कैंडिडेट को वीर चंद्रा गढ़वाल वाला मिला है 424 मार्क्स पर, एसटी कैंडिडेट को 395 मार्क्स पर जीएमसी अल्मोड़ा मिला है। तो ये उत्तराखंड स्टेट की कैटेगरी वाइज Cutoff है यहाँ पर। अब बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की कैटेगरी वाइज Cutoff के बारे में। तो ओपन की 541 जीएमसी चांबा मिला है, इसके बाद ईडब्ल्यूएस 500, ओबीसी 538, एससी 490 और एसटी 477 मार्क्स पर इन सभी कैंडिडेट को जीएमसी चांबा मिला है इसमें। अब बात करते हैं हम private medical college जो सोलन में है, महर्षि मार्कंडेश्वर है, वो मैनेजमेंट seat उसकी 381 मार्क्स यानी two lakh sixty thousand two hundred seventy four rank पर ये सोलन का private medical college मिला है मैनेजमेंट कोटा के तहत। तो ये Cutoff थी इन स्टेट्स की। बाकी स्टेट्स की Cutoff मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, जैसे महाराष्ट्र हो गया, राजस्थान हो गया, इसके बाद में और बाकी स्टेट्स के जैसे जैसे Result निकले हैं, पंजाब हो गया, इन सब के वीडियोस मैं ऑलरेडी मेरे चैनल पे डाल चुका हूं, आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। बाकी जैसे जैसे बाकी स्टेट्स की Cutoff आएगी मैं Cutoff प्रेडिक्ट कर दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की जेन्युइन इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन लेते हैं देते हैं वो पूरी की पूरी ऑथेंटिक होती है और Counselling वेबसाइट से, स्टेट अथॉरिटी से या MCC से, वहां से ली हुई इंफॉर्मेशन ही हम शेयर करते हैं। हम अपने तरफ से या सुनी सुनाई बातों पर बिल्कुल भी आ, वीडियो नहीं बनाते हैं। ये सारा सब कुछ ऑफिशियल इंफॉर्मेशन के तहत होता है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।